Hello everyone, this is Dushyant Singh and welcome to adhyayanadda the GS world. Prachin Bharat में हम गुप्त काल के विषय में पढ़ रहे थे और लास्ट सेशन तक हमने गुप्त काल को कंप्लीट कर लिया है। आज के क्लास में हम गुप्त काल से आगे के समय, जिसे हम गुप्तोत्तर काल के रूप में जानते हैं, उसके बारे में बात करने वाले हैं। इस क्लास में हम गुप्तोत्तर काल के सभी प्रमुख राजवंशों के बारे में विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। इसके साथ साथ मुझे ये कहते हुए बड़ा अच्छा लग रहा है कि जनरल स्टडीज़ की जो जर्नी आज से हमने कुछ महीने पहले स्टार्ट की थी, उसका एक छोटा सा हिस्सा ही सही आज कंप्लीट होने जा रहा है। यानी Prachin bharat की ये अंतिम क्लास है और इस क्लास के साथ ही आपका ancient history का जो भी सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाएगा। जॉब के साथ साथ वीडियोस बनाना कितना मुश्किल रहता है और इसके साथ साथ फैमिली की भी कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, उनको भी देखना पड़ता है, तो इसी वजह से थोड़ा सा विलंब हो जाता है, देरी हो जाती है। लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जल्द से जल्द इसे रेगुलर किया जाए। पॉलिटी की बात करें तो पॉलिटी भी जो है लगभग 50% कवर है। इसके साथ साथ अब जिन दो सब्जेक्ट्स पर हम सबसे ज़्यादा फोकस करने वाले हैं वो हैं मॉडर्न हिस्ट्री और वर्ल्ड ज्योग्राफी। यानी अब यहाँ से आगे मॉडर्न हिस्ट्री और वर्ल्ड ज्योग्राफी की जो क्लासेस हैं, मैं कोशिश करूँगा इसको रेगुलर आपको लिए प्रोवाइड किया जाए। और आप जानते हैं कोविड का समय है, कोचिंग सेंटर सारे बंद हैं, फिर भी ऑनलाइन कोर्सेज जो है यूट्यूब पर बहुत सारे अवेलेबल हैं, लेकिन हर कोई इतना कैपेबल नहीं है कि उनकी भारी भरकम फीस को पे कर सके। मुझसे जुड़ने से आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला है, क्योंकि यहाँ से आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा, क्योंकि मैं कोई टीचर नहीं हूँ, मैं भी आपकी तरह एक लर्नर हूँ और मैं भी आगे के लिए अपनी तैयारी कर रहा हूँ, जॉब के साथ साथ अपनी तैयारी भी कर रहा हूँ। और जो भी नोट्स मैं बनाता हूँ अपने लिए काफ़ी सारी किताबों से, जो भी अच्छी अच्छी रेफरेंसेस बुक हैं, स्टैंडर्ड बुक हैं, उनसे मैं नोट्स बनाता हूँ। और जो मैं अपने लिए बनाता हूँ मैं उसी को बिल्कुल खूब जिस तरीके से मैं अपने लिए पढ़ता हूँ उसी तरीके से मैं आपके सामने उसको पेश कर देता हूँ। मेरा इससे कुछ नुकसान नहीं होता है। हो सकता है ये सारी चीज़ें आपके कुछ काम आ जाए, तो आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल से जुड़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जितनी भी जनरल स्टडीज़ की सब्जेक्ट हैं वो सभी आपको कंप्लीट कराई जाएंगी। और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात और ये कि मैं ऑब्जेक्टिव्स और वन लाइनर पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करता। कोई भी सब्जेक्ट आपको और ढंग से कवर करनी हो, अच्छी तरीके से कवर करनी हो और उसको आप अपने दिमाग में स्थायी रूप से याद करना चाहते हैं, तो उसके लिए यह बेहद ज़रूरी है कि आप वन लाइनर या ऑब्जेक्टिव जो तरीका है gs पढ़ने का, उससे हट करके चीज़ों को समझने का प्रयास करें। ठीक है, चीज़ों को डिटेल पढ़ें। पढ़ाई का कोई शॉर्टकट नहीं होता, जनरल स्टडीज़ का कोई भी शॉर्टकट नहीं है। अगर आप जनरल स्टडीज़ का कोई भी शॉर्टकट इस्तेमाल कर रहे हैं तो मेरी एडवाइस, पर्सनली एडवाइस यही है कि आप उसे बंद करें और चीज़ों को डिटेल में पढ़ना स्टार्ट करें। और यहाँ पर मैं वही काम करने की कोशिश कर रहा हूँ कि जितने भी सब्जेक्ट हैं उसको मैं डिटेल्ड उसका जो सिलेबस है, डिटेल्ड उसका जो एनालिसिस है आपके सामने, जैसा भी मैं कर पाता हूँ वो आपके सामने करने का प्रयास करता हूँ। ठीक है, तो आज हम बात करने वाले हैं गुप्तोत्तर काल के विषय में। और गुप्तोत्तर काल के जितने भी राजवंश Prachin bharat में देखने को मिलते हैं उन सभी को कवर करेंगे। वैसे तो गुप्तोत्तर काल में काफ़ी सारे राजवंश देखने को मिलते हैं, लेकिन सबसे प्रमुख राजवंश गुप्तोत्तर काल में जो देखने को मिलता है वो है पुष्यभूति वंश, जिसे हम वर्धन वंश के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो टाइम न गंवाते हुए सीधे पॉइंट पे आते हैं और आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। गुप्त साम्राज्य का पतन जब हो जाता है उसके बाद में Prachin bharat में काफ़ी छोटे-छोटे नए वंशों का उदय होता है, छोटे बड़े काफ़ी नए-नए वंश अस्तित्व में आते हैं। उसी का एक क्रम यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से वंश गुप्त साम्राज्य के पतन के बाद में यानी गुप्तोत्तर काल में देखने को मिलते हैं। उसमें सबसे पहला वंश है आपका मैत्रक वंश, ये वल्लभी में था। मैत्रक वंश, वल्लभी का मैत्रक वंश। और इसके बाद में आता है आपका यशोधर्मन वंश, ये मालवा में था। इसके बाद में पंजाब के हूणों की भी बात आती है। मालवा और मगध में एक उत्तर गुप्त वंश भी था। ठीक है, ये गुप्त वंश से भिन्न था, ये आप वो वाला गुप्त मत समझिएगा इसको जो गुप्त काल अभी हमने पढ़ा है, उनसे भिन्न थे ये, उत्तर गुप्त के नाम से जाने जाते हैं। मालवा एवं मगध में ये शासन कर रहे थे। उत्तर गुप्त वंश के बाद में देखने को मिलता है कन्नौज का मौखरी वंश, और इसके बाद में आता है थानेसर का पुष्यभूति वंश। सम्राट हर्ष के बारे में आपने सुना होगा, ये इसी वंश से संबंधित थे, पुष्यभूति वंश से संबंधित थे। अब इस ऑर्डर को फॉलो करते हुए हम वन बाय वन इन सभी वंशों के बारे में डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे, डिटेल्ड चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं मैत्रक वंश के विषय में। मैत्रक वंश का जो उदय हुआ था वो वल्लभी, जो कि गुजरात में पड़ता है, वहाँ पर मैत्रक वंश का उदय हुआ था। मैत्रक वंश की स्थापना भट्टारक नामक व्यक्ति ने की थी। ठीक है, मैत्रक वंश की स्थापना भट्टारक नामक व्यक्ति ने की थी। और आपने वल्लभी विश्वविद्यालय का नाम सुना होगा। वैसे सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय जो माना जाता है वो तक्षशिला विश्वविद्यालय माना जाता है, लेकिन वल्लभी विश्वविद्यालय की भी अपनी एक अलग पहचान थी। ऐसा माना जाता है जो वल्लभी विश्वविद्यालय था, यहाँ पर जो छात्र अध्ययन करते थे, यहाँ से जो स्टडी करते थे, वो सबसे ज़्यादा उच्च पदों पर आसीन होते थे। यानी सबसे ज़्यादा जो हायर पोस्ट थी वहाँ पर किस यूनिवर्सिटी के छात्र जाते थे, वो वल्लभी विश्वविद्यालय था। ठीक है, इसलिए ये Prachin bharat में अपना एक अलग स्थान रखता है और इसकी स्थापना मैत्रक वंश के संस्थापक भट्टारक ने की थी। भट्टारक के बाद में शासन आता है ध्रुवसेन प्रथम का। इसके बारे में कोई खास जानकारी Prachin bharat में नहीं मिलती है, लेकिन मैंने हमेशा से आपसे कहता हूँ कि एक ऑर्डर बनाने के लिए एक चेन बना लेके नहीं, ताकि आपको ये महसूस ना हो कि कुछ बीच में से चीज़ें कट हो रही हैं, इसलिए मैं इन सभी शासकों के नाम एक ऑर्डर में रखने का प्रयास करता हूँ। ठीक है, भट्टारक के बाद में ध्रुवसेन प्रथम आते हैं और ध्रुवसेन प्रथम के बाद में ध्रुवसेन द्वितीय का शासन आता है। इसके संबंध में महत्वपूर्ण प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि ध्रुवसेन द्वितीय किस शासक के समकालीन थे, किस प्रमुख शासक के समकालीन थे? तो ये हर्ष का समकालीन शासक था एवं हर्ष का दामाद भी था। ठीक है, हर्ष की पुत्री का विवाह ध्रुवसेन द्वितीय से हुआ था, जो कि मैत्रक वंश से संबंधित था। इसके बाद में आता है यशोवर्मन, सॉरी यशोधर्मन वंश, जो कि मालवा का था। इसके संस्थापक थे यशोधर्मन और कहीं-कहीं पर यशोधर्मन का नाम विष्णुवर्धन भी देखने को मिलता है।
यशोधर्मन के बारे में जानकारी का स्रोत जो सबसे प्रमुख स्रोत है वो है मंदसौर अभिलेख, या जिसे मंदसौर प्रशस्ति के नाम से जानते हैं। ये यशोधर्मन के बारे में जानकारी का सबसे प्रमुख स्रोत है। मंदसौर प्रशस्ति के अनुसार यशोधर्मन जो था वो उत्तर भारत के चक्रवर्ती सम्राट के रूप में प्रसिद्ध था। ठीक है, मंदसौर अभिलेख में, मंदसौर प्रशस्ति में यह कहा गया है कि यशोधर्मन उत्तर भारत के चक्रवर्ती सम्राट के रूप में जाना जाता था। क्यों जाना जाता था, इसका एक प्रमाण ये भी देखने को मिलता है कि इसने उस समय की जो काफ़ी मजबूत शक्ति थी, गुप्तों की शक्ति थी, हूण जो थे वो भी काफ़ी शक्तिशाली थे, इसने हूणों को भी पराजित किया था, गुप्तों को भी पराजित किया था, उनकी शक्ति को आघात पहुंचाने का श्रेय भी यशोधर्मन को जाता है। आगे बढ़ते हैं, उत्तर गुप्त के बारे में बात करते हैं। ये मगध एवं मालगाम, मालवा में इनकी अवस्थिति थी। इस वंश का संस्थापक कृष्णगुप्त को माना जाता है। उत्तर गुप्त वंश का संस्थापक कृष्णगुप्त को माना जाता है। कृष्णगुप्त के बाद में देवगुप्त जो है शासक होते हैं। ठीक है, कृष्णगुप्त के बाद में देवगुप्त का शासन आता है। देवगुप्त के बारे में जानकारी मधुबन एवं वंशखेड़ा के अभिलेखों के द्वारा मिलती है। ठीक है, देवगुप्त के बारे में जानकारी के जो प्रमुख सोर्सेज हैं वो हैं मधुबन एवं वंशखेड़ा के अभिलेख। ठीक है, इसने देवगुप्त ने क्या किया था कि जब आप पुष्यभूति वंश के बारे में पढ़ेंगे, सम्राट हर्ष के बारे में पढ़ेंगे, तो इसने क्या किया था, देवगुप्त ने शशांक के साथ मिलकर, शशांक जो कि गौड़ नरेश था, बंगाल का नरेश था, बंगाल का राजा था शशांक, देवगुप्त ने शशांक के साथ मिलकर हर्ष के बड़े भाई राज्यवर्धन की हत्या की थी और इसकी बहन राज्यश्री को बंदी बना लिया था। ठीक है, देवगुप्त ने शशांक जो कि गौड़ नरेश था, इसके साथ में मिलकर हर्ष के बड़े भाई राज्यवर्धन की हत्या करके इसकी बहन राज्यश्री को बंदी बना लिया था और कालांतर में आगे चल के यह हर्ष के द्वारा पराजित हुआ था। ठीक है, इतनी सारी जानकारी आपको देवगुप्त के बारे में याद रखनी है। देवगुप्त के बाद में आदित्य सेन का नाम आता है और आदित्य सेन से संबंधित प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि चीनी राजदूत वांग हुन से, वांग हुइन से ये किसके दरबार में या किसके शासनकाल में भारत आया था? तो ये आदित्य सेन के काल में भारत आया था। इसने भारत की दो बार यात्रा की थी। ठीक है, आदित्य सेन के समय में वांग हुइन से ने दो बार भारत की यात्रा की थी। इसके बाद में आता है मौखरी वंश, कन्नौज का मौखरी वंश। मौखरी वंश की स्थापना जो की थी वो हरिवर्मा या फिर हरिवर्मन, कहीं कहीं पर इनका नाम हरिवर्मा, कहीं पर हरिवर्मन देखने को मिलता है, तो मैंने दोनों ही नाम यहाँ पे लिख दिए हैं। मौखरी वंश की स्थापना हरिवर्मा या हरिवर्मन ने 510 ईस्वी के आसपास की थी। मौखरी वंश के जो शासक थे या, या कह सकते हैं कि मौखरी वंश का जो संस्थापक था हरिवर्मा, ये गुप्तों का सामंत था। ठीक है, या मौखरी वंश के जो शासक थे वो गुप्तों के सामंत हुआ करते थे।
इनके समय में कन्नौज जो था पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ का सबसे मेन सेंटर बन चुका था, राजनीतिक गतिविधियों का सबसे प्रमुख केंद्र कन्नौज बन चुका था। और मौखरी वंश के शासनकाल में ही कन्नौज को महोदय नगर के नाम से जाना गया। यानी कन्नौज की जो प्रसिद्धि हुई थी महोदय नगर के नाम से, ये मौखरी वंश के शासकों के समय ही हुई थी, ठीक है। तो प्रश्न आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि कन्नौज का एक और अन्य नाम क्या है, या फिर महोदय नगर किसे कहा जाता है। तो महोदय नगर कन्नौज को कहा जाता है और मौखरी वंश के शासनकाल के समय कन्नौज को महोदय नगर के नाम से जाना गया, ठीक है। इनके बारे में जानकारी के प्रमुख स्रोत हैं बाणभट्ट की हर्षचरित, ठीक है। बाणभट्ट जो है हर्ष के दरबारी कवि थे, इन्होंने एक ग्रंथ लिखा था हर्षचरित, ये हर्ष की आत्मकथा के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। तो बाणभट्ट की जो हर्षचरित है इसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं मौखरी वंश के बारे में। हर्ष चरित से क्या जानकारी प्राप्त होती है? हर्षचरित, सॉरी, हर्षचरित से यह जानकारी प्राप्त होती है कि जो वर्धन वंश था या पुष्यभूति वंश था और मौखरी वंश, इन दोनों में काफ़ी जो है रिलेशन जो थे, इनके संबंध जो थे, इनकी जानकारी जो है बाणभट्ट की हर्षचरित नामक रचना से मिलती है। इसके अलावा हरा लेख है, ताम्र मुद्रा लेख है, सोनार से प्राप्त लेख हैं, ये भी मौखरी वंश के शासकों के बारे में जानकारी देते हैं। हरहा लेख जो है बाराबंकी यूपी से संबंधित है, ताम्र मुद्रा लेख असीरगढ़ से संबंधित है, सोनार से जो लेख प्राप्त हुआ है वो देवरिया, देवरिया नामक स्थान से जो कि यूपी में पड़ता है, यहाँ से प्राप्त हुआ है, ठीक है। ये सारे अभिलेख हैं, इनसे मौखरी वंश के शासकों के बारे में जानकारी मिलती है। फैजाबाद के भिटौरा नामक स्थान से, फैजाबाद, ठीक है, अयोध्या के आसपास, फैजाबाद के भिटौरा नामक स्थान से मौखरी काल की मुद्राओं का ढेर प्राप्त किया है, जिस पर राजाओं के नाम भी अंकित हैं। इसके साथ साथ जो सिक्के ढाले गए थे, सिक्के या मुद्राएं बनाई गई थी, उनकी तिथि भी अंकित है। इससे हमें Prachin bharat में इन राजवंशों की तिथि निर्धारण करने में भी सहायता मिलती है, ठीक है। इसके बाद में जो शासक हुए थे हरिवर्मा, हरिवर्मा के बाद में आदित्य वर्मा, आदित्य वर्मा के बाद में ईशान वर्मा। ईशान वर्मा से संबंधित एक फैक्ट याद रख सकते हैं कि इसने महाराज, महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी और इस उपाधि को धारण करने वाला ये प्रथम मौखरी शासक था, ठीक है। पहला मौखरी शासक था ईशान वर्मा जिसने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी। ईशान वर्मा के बाद में शासक बनता है सर्ववर्मा, ठीक है। और सर्ववर्मा क्यों प्रसिद्ध है? क्यों इसने जो मगध था, Prachin bharat का जो शक्तिशाली केंद्र माना जाता था, शक्तिशाली राज्य माना जाता था मगध, इसने मगध को मौखरी शासन के आधिपत्य में लाने का प्रयास किया था और सफल प्रयास किया था, ठीक है। मगध को ये मौखरियों के आधिपत्य में लेकर आया था और इसलिए ये जो है सर्ववर्मा फेमस है। इसके बाद में शासक आता है अवंती वर्मा। अवंती वर्मा क्यों प्रसिद्ध है? इसके समय में थानेश्वर के पुष्यभूति वंश से वैवाहिक संबंध स्थापित हुए थे, ठीक है। अवंती वर्मा के समय में थानेश्वर का जो पुष्यभूति वंश था, इससे जो है मैरिटल रिलेशन जो है बनते हैं। और इसके साथ साथ अवंती वर्मा ने हूणों पर विजय भी प्राप्त की थी, इस वजह से यह फेमस है, ठीक है। अवंती वर्मा का पुत्र था ग्रह वर्मा। अवंती वर्मा का पुत्र ग्रह वर्मा। ग्रह वर्मा की शादी हुई थी हर्ष की बहन राजश्री से। ग्रह वर्मा की शादी हर्ष की बहन राजश्री, राजश्री से हुई थी और इसकी जानकारी हमें बाणभट्ट के ग्रंथ हर्षचरित से मिलती है। कालांतर में ग्रहवर्मा की हत्या देवगुप्त के द्वारा की गई थी, जिसके बारे में मैंने अभी आपको बताया था कि देवगुप्त और बंगाल के जो गौड़ नरेश शशांक था, इन दोनों ने मिलकर के ग्रहवर्मा की हत्या कर दी थी और इसी के साथ में यानी ग्रहवर्मा की मृत्यु के साथ में ही मौखरी साम्राज्य का अंत हो जाता है। वैसे इसके आगे की कहानी आपको पुष्यभूति वंश में देखने को मिलेगी, लेकिन फिर भी थोड़ा सा इसके बारे में बात कर लेते हैं। दोबारा आप सुनेंगे तो थोड़ा सा और आपके दिमाग में अच्छा सा बैठ जाएगा कि जब लास्ट शासक था इस वंश का ग्रहवर्मा, ग्रहवर्मा का जो है हत्या कर देते हैं देवगुप्त और शशांक। देवगुप्त शशांक के साथ मिलकर के ग्रहवर्मा की हत्या कर देता है, क्योंकि ग्रहवर्मा का कोई उत्तराधिकारी नहीं था और इसकी बहन जो राज्यश्री थी हर्ष की, यानी ग्रहवर्मा की जो पत्नी राज्यश्री थी, इसको भी बंदी बना लिया जाता है। फिर वो इनकी कैद से जो राजश्री, राज्यश्री है वो भाग जाती है। फिर ये बात जो है हर्ष के बड़े भाई को पता चलती है राज्यवर्धन को, तो राज्यवर्धन जो है देवगुप्त से युद्ध करने के लिए जो है चले जाते हैं। और वहाँ पर क्या होता है, देवगुप्त को वो पराजित तो कर देते हैं, लेकिन जो शशांक था वो धोखे से उनकी हत्या कर देता है। फिर हर्ष जो है कालांतर में हर्ष, क्योंकि उनकी जो बहन थी वो इनकी कैद से भाग गई थी, तो पहले तो वो अपनी बहन को ढूंढने जाते हैं, फिर बहन को लेके आते हैं, उसको कन्नौज की गद्दी पर बैठाते हैं और कन्नौज की गद्दी पर बैठाते हैं और संरक्षक के रूप में उनके साथ रहते हैं। जब हर्ष राजा बनते हैं, राजा बनने के बाद में सबसे पहले वो किसको पराजित करते हैं, देवगुप्त को पराजित करते हैं। और उनका जो खुद का साम्राज्य था, यानी थानेश्वर के वो राजा थे, लेकिन अपनी राजधानी को वह थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित कर लेते हैं, क्योंकि जो कन्नौज का राजगद्दी थी या कन्नौज का जो साम्राज्य था उसका कोई वारिस नहीं था, केवल उनकी बहन राज्यश्री बची थी, तो इस वजह से वो अपनी राजधानी को थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित कर लेते हैं। ठीक है, इसके बारे में आपको आगे भी पढ़ने को मिलेगा। अब बात करते हैं थोड़ा गौड़ वंश के बारे में। गौड़ वंश का संस्थापक शशांक था। ठीक है, अभी शशांक के बारे में आपने पढ़ा। प्रमुख केंद्र क्या था गौड़ वंश का? बंगाल। बंगाल का शासक था शशांक। ये बौद्ध धर्म के संहारक के रूप में जाना जाता है। इसने बौद्धों को काफ़ी प्रताड़ित किया था, परेशान किया था। ठीक है, और एक प्रश्न आपने देखा होगा परीक्षाओं में कि बोध गया में या गया में बोधि वृक्ष को कटवा करके गंगा में फिंकवा दिया था, वो कौन से शासक था? तो ये शशांक ही था जिसने उस पीपल के पेड़ को, जिसके नीचे महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, उस पीपल के पेड़ को इसने कटवा करके गंगा में फेंकवा दिया था। और इसकी जो जानकारी मिलती है वो ह्वेनसांग के जो है लेखों में मिलती है, ह्वेनसांग के वर्णनों में मिलती है। इसके बारे में यह कहा जाता है कि इसने पवित्र बौद्ध अवशेषों को जला दिया था और विहारों, जो बौद्ध विहार हुआ करते थे और बौद्ध संतों की जो समाधियां थीं उन्हें नष्ट कर दिया था, ठीक है। इसके साथ साथ हर्ष के भाई राज्यवर्धन की हत्या भी इसी ने की थी और आगे चल करके ये हर्ष के द्वारा परास्त किया गया था, ठीक है। इसके बाद में गुप्तोत्तर काल का सबसे महत्वपूर्ण वंश आता है, जिसे हम पुष्यभूति वंश या वर्धन वंश के नाम से जानते हैं। इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। गुप्त साम्राज्य के पतन के बाद हरियाणा के अंबाला जिले में, हरियाणा के अंबाला जिले में एक स्थान है थानेश्वर, इसको कई जगह पर स्थानेश्वर के नाम से भी जाना गया है, ठीक है। तो थानेश्वर नामक स्थान पर पुष्यभूति वंश की स्थापना हुई। इसके संस्थापक थे पुष्यभूति, ठीक है। अब पुष्यभूति के बाद में कौन कौन से शासक हुए? पुष्यभूति के बाद में होते हैं नरवर्धन, फिर राज्यवर्धन प्रथम, फिर आदित्यवर्धन। अब इनके बारे में मैंने कोई फैक्ट क्यों नहीं लिखा है, क्योंकि न तो परीक्षाओं में इनसे संबंधित फैक्ट्स पूछे जाते हैं और ना ही जो है किताबों में इतना डिटेल में इनके बारे में बताया गया है, ठीक है। केवल एक ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए मैंने इन सभी शासकों के नाम यहाँ पर लिखे हैं। तो राज्यवर्धन प्रथम के बाद में आदित्यवर्धन होते हैं और आदित्यवर्धन के बाद में प्रभाकर वर्धन होते हैं। अब प्रभाकर वर्धन के समय से आपको हर्षकालीन जो है मेन पॉइंट्स हैं वो देखने को मिलेंगे। हर्षकालीन जो जानकारियां हैं वो प्रभाकर वर्धन के बाद से आपको देखने को मिलती हैं, क्योंकि हर्ष जो थे वो प्रभाकर वर्धन के ही बेटे थे। प्रभाकर वर्धन के तीन संतानें थीं, दो पुत्र थे इनके, एक पुत्री थी, ठीक है। राज्यवर्धन द्वितीय, जिन्हें हम नॉर्मली राज्यवर्धन भी कहते हैं, राज्यवर्धन इनके बड़े बेटे थे। इसके बाद में छोटे बेटे का नाम था हर्षवर्धन और इनकी एक बेटी थी जिसका नाम था राज्यश्री। राज्यश्री का विवाह मौखरी वंश के शासक ग्रहवर्मन के साथ होता है, जिसके बारे में अभी हम ही चर्चा कर रहे थे। राज्यश्री का विवाह हो जाता है ग्रहवर्मन के साथ, जो कि मौखरी वंश के थे, ठीक है। फिर आगे चल के मालवा के शासक देवगुप्त के द्वारा, ठीक है, देवगुप्त के द्वारा शशांक के साथ मिलकर ग्रहवर्मन की हत्या हो जाती है। हत्या कर देते हैं ये लोग और राज्यश्री को बंदी बना लेते हैं। फिर अपनी बहन के पति का बदला लेने के लिए जो राज्यवर्धन है वो देवगुप्त को पराजित करते हैं, लेकिन शशांक के द्वारा धोखे से इनकी हत्या कर दी जाती है। यानी अब जो है प्रभाकर वर्धन की संतानों में फ्री एक ही बचते हैं, हर्षवर्धन, क्योंकि राज्यश्री तो देवगुप्त और शशांक के द्वारा कैद कर ली गई थी और राज्यवर्धन की हत्या की जा चुकी थी। तो अब यहाँ से जो है साम्राज्य प्रारंभ होता है हर्ष का, ठीक है। अब हर्ष गद्दी पर बैठते हैं, यानी 606 में ईस्वी में इनका राज्याभिषेक होता है, ये थानेश्वर के राजा बनते हैं और 606 से 647 तक इनका जो है शासन की अवधि मानी जाती है। शासक बनने के बाद में सबसे पहले इनका कार्य क्या था, इन्होंने शशांक से बदला लिया, ठीक है। शशांक से बदला लेते हैं और अपना जो राज्य था, अपनी जो राजधानी थी वो क्या थी, थानेश्वर, उसे थानेश्वर से स्थानांतरित करके कन्नौज ले जाते हैं और कन्नौज की राजगद्दी पर ये अपनी बहन को बिठाते हैं और उन्हीं के संरक्षक के रूप में ये कन्नौज से ही अपना शासन संभालते हैं, कन्नौज से ही अपना राज्य जो है संभालते हैं।
वेनसांग के अनुसार हर्ष ने उत्तर भारत के पांच प्रमुख देश जिनको बोलते हैं या फिर राज्य बोल लीजिए वर्तमान लैंग्वेज के हिसाब से, हर्ष वेनसांग के अनुसार हर्ष ने उत्तर भारत के पांच प्रमुख राज्यों पर कब्जा किया था और उनको अपने अधीन कर लिया था। उनमें प्रमुख थे पंजाब, कन्नौज, बंगाल जिसे प्राचीन काल में गौड़ के नाम से भी जाना जाता था, मिथिला, उड़ीसा, इन सभी को हर्ष ने अपने साम्राज्य में मिला लिया था। हर्ष ने अपनी पुत्री का विवाह वल्लभी के शासक ध्रुवसेन द्वितीय से किया था। ठीक है, हर्ष का कोई पुत्र नहीं था और इसीलिए जो पुष्यभूति वर्ष वंश है या वर्धन वंश है हर्ष के बाद में जो है समाप्त होता हुआ, इसका या अंत होता हुआ प्रतीत होता है, क्योंकि इनका कोई वारिस नहीं था, इनका कोई पुत्र नहीं था। इनकी एक पुत्री थी और उसका विवाह भी इन्होंने कहाँ कर दिया था, वल्लभी के शासक ध्रुवसेन द्वितीय के साथ में। इसके साथ साथ दक्षिण में पुलकेशन द्वितीय जो कि वातापी का शासक था, इससे भी इसकी जो है युद्ध का वर्णन देखने को मिलता है ऐहोल अभिलेख से। और किसी किसी बुक में जो है यह देखने को मिलता है कि हर्ष ने पुलकेशन द्वितीय को हराया था और कहीं कहीं ये भी देखने को मिल जाता है कि पुलकेशन द्वितीय ने हर्ष को पराजित किया था। ठीक है, तो इसमें थोड़ी सी कन्फ्यूजन रहती है, आप देख लेना अपने हिसाब से। और लेकिन इसके जो इन दोनों के बीच में जो युद्ध हुआ था पुलकेशन द्वितीय और हर्ष के बीच में, इसकी जानकारी की जो सोर्स है वो है ऐहोल अभिलेख। ठीक है, बाणभट्ट जो थे वो हर्ष के दरबारी कवि थे। इन्होंने दो प्रमुख रचनाएं लिखी थीं, हर्षचरित्र और कादम्बरी। हर्षचरित्र को हर्ष की आत्मकथा के रूप में भी जाना जाता है। इसके साथ साथ हर्ष की सभा में एक मयूर नाम का विद्वान भी था, इसने मयूर शतक और सूर्य शतक की रचना की थी। इन सभी विद्वानों के अलावा हर्ष स्वयं भी एक अच्छा लेखक था, एक अच्छा विद्वान था और उसने भी जो है कुछ प्रमुख ग्रंथों की रचना की थी, जिसमें से कि नागानंद है, रत्नावली है, प्रियदर्शिका, ये इसके हर्ष के द्वारा लिखे गए प्रमुख ग्रंथों में आते हैं और यहाँ से भी ऑब्जेक्टिव्स लगातार बनते रहते हैं, प्रश्न लगातार पूछे जाते रहते हैं। हर्ष को भारत का अंतिम हिंदू सम्राट कहा जाता है। हर्ष के समय में चीनी यात्री वेनसांग भारत आया था। चीनी यात्री वेनसांग किसके समय में भारत आया था? हर्ष के समय में ही भारत आया था। यहाँ से भी प्रश्न लगातार पूछा जाता है। अब थोड़ी जानकारी कलेक्ट करने का प्रयास करते हैं वेनसांग के समय में। ये वेनसांग जो है छह सौ उनतीस ईस्वी में भारत आया था और लगभग 645 ईस्वी तक ये भारत में रहा था। ये चीनी यात्री था और इसका भारत आने का उद्देश्य था बौद्ध ग्रंथों का संकलन। ठीक है, ये इसका मोटिव था। और इसने अपनी जो भी यात्रा की थी भारत की, इसकी जो भी यात्रा है भारत में ये जहाँ जहाँ घूमा था उसका जो यात्रा वृत्तांत है, यात्रा का जो विवरण है, इसने एक पुस्तक में संकलित किया है जिसका नाम है सी यू की। ठीक है, सी यू की जो रचना है वो वेनसांग की रचना है। ठीक है, वेनसांग ने भारत को अपनी लैंग्वेज में या अपने हिसाब से क्या कहा था, इंटू। इंटू नामक शब्द के द्वारा भारत को संबोधित किया गया है वेनसांग के द्वारा। वेनसांग को कुछ अन्य नामों से भी जाना जाता है जिनमें शाक्य मुनि, यात्रियों का राजकुमार, युवान च्वांग, स्वान च्वांग, ये ठीक है, ये अन्य नाम इसके देखने को मिलते हैं। शाक्य मुनि, यात्रियों का राजकुमार इसकी उपाधियां थीं, जबकि इसके जो दो अन्य नाम और देखने को मिलते हैं उनमें है युवान च्वांग और स्वान चांग। ठीक है, ये वेनसांग के ही नाम हैं जो अलग-अलग किताबों में देखने को मिलते हैं।
एक प्रश्न आता है कि हर्ष को शिलादित्य किसने कहा था? हर्ष को शिलादित्य की उपाधि किसने दी थी या हर्ष को शिलादित्य किसने कहा था? तो वह चीनी यात्री वेनसांग ही था जिसने हर्ष को शिलादित्य कहा है एवं उसने साथ साथ ये भी बताया है कि जो हर्षवर्धन थे वो वैश्य जाति से संबंध रखते थे, ठीक है। ये वेनसांग का विवरण है। वेनसांग के अनुसार हर्ष जो थे, हर्षवर्धन जो थे, वो वैश्य जाति से संबंध रखते थे। इसके साथ साथ इसने वेनसांग ने नालंदा विश्वविद्यालय में भी काफ़ी समय तक अध्ययन किया था। हर्षवर्धन ने प्रयाग की महामोक्ष परिषद के बारे में भी बताया बताया है। और ये महामोक्ष परिषद जो थी वो क्या थी? ये एक प्रकार का सम्मेलन था। इसमें हर पांचवें वर्ष में हर्ष जो था दान करने के लिए एक बड़ी सभा का आयोजन करता था, एक बड़े सम्मेलन का आयोजन करता था। और 635 ईस्वी में इस महामोक्ष परिषद का छठवां अधिवेशन हुआ था, यानी छठवीं बार ये जो सभा बुलाई गई थी और इस समय पर वेनसांग भारत में ही मौजूद था। या हम ये कह सकते हैं कि 635 ईस्वी में हर्ष की महामोक्ष परिषद में वेनसांग सम्मिलित हुआ था और इसी का वर्णन उसने अपने ग्रंथों में या अपने जो भी रचनाएं हैं उसकी सीयू की जो यात्रा, यात्रांत, यात्रा का जो वृत्तांत है, यात्रा का जो विवरण है, उसमें वेनसांग ने इस महामोक्ष परिषद का भी वर्णन किया है। तो ये हो जाता है गुप्तोत्तर काल के जितने भी प्रमुख राजवंश थे उनसे संबंधित आज का क्लास। आशा करता हूँ ये क्लास आपको पसंद आया होगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया ही है, आज Prachin bharat की ये अंतिम क्लास थी, इसके साथ ही Prachin bharat समाप्त हो गया है। जल्दी ही, ही आपके लिए जनरल स्टडीज़ के और भी जितने सब्जेक्ट हैं उनको भी कवर करने का प्रयास किया जाएगा। और आप फ्री वीडियो क्लासेस प्राप्त करने के लिए आप इस चैनल के साथ जुड़े रहिए। और आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप कोई भी वनडे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी भी स्टेट पीसीएस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आप इस चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। यहाँ पर सब कुछ फ्री है। और मैं फिर एक बार आपको बता देना चाहता हूँ कि I am not a teacher, मैं कोई टीचर नहीं हूँ, हालांकि मैं जॉब करता हूँ, लेकिन मैं यहाँ पर जो आपको मटेरियल देने का प्रयास कर रहा हूँ ये एज ए टीचर नहीं, एज ए लर्नर देने का प्रयास कर रहा हूँ। मैं रोज़ कुछ न कुछ नया सीखने में बिलीव करता हूँ, रोज़ कुछ न कुछ नया सीखने की कोशिश करता हूँ, आगे के लिए तैयारी कर रहा हूँ। और जो नोट्स मैं अपने लिए तैयार करता हूँ, अपनी प्रिपरेशन जो भी करता हूँ, उसी का जितना भी मटेरियल है वो मैं सीधे के सीधे ज्यों का त्यों आपके सामने उसको प्रेजेंट करने की कोशिश करता हूँ। और ये आशा करता हूँ कि इस मटेरियल से आप थोड़ा बहुत लाभान्वित रहेंगे, ज़्यादा नहीं, ये कुछ न कुछ तो आपके लिए जो है प्रॉफिटेबल रहेगा। तो बने रहिए मेरे साथ, फिर मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।